आज हम बनाएंगे दही बड़ा कम टाइम में, सॉफ्ट टेस्टी आसान तरीके से, इतना टेस्टी कि लोग बार बार खाना पसंद करेंगे। अगर आप इस तरीके से बनाएंगे दही बड़ा और बार बार आप इस तरीके से बनाना पसंद करेंगे। बहुत ही टेस्टी, मुंह में घुल जाने वाला दही बड़ा, बहुत ही अच्छा। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। खाने खाने में तो बहुत ही टेस्टी है। चलिए शुरू करते हैं। मैंने लिया है मूंग की दाल, उड़द की दाल। मैंने दोनों को भिगो दिया था और इसके छिलके निकाल लिए हैं, थोड़े बहुत रह गए हैं इसमें छिलके। अब मैं इसको पानी से निकाल के गार के पीस लूँगी मिक्सी जार में। पानी मुझे अभी नहीं डालना है, वैसे ही पीसती हूँ। अब मैं इसमें थोड़ा दो चम्मच पानी डालूँगी। दो चम्मच से ज़्यादा नहीं डालना है, नहीं तो मेरे दही भल्ले पतले हो जाएंगे। एक बार फिर ग्राइंड करूँगी। ग्राइंड हो गया है। अब मैं इसको किसी बाउल में निकाल लूँगी। उसके बाद मैं इसको फेंटूँगी। मैं डालूँगी दो हरी मिर्च कटी, थोड़ा काला नमक, तो अदरक पिसा, पिसी अदरक मैंने डाला है आधे चम्मच। अब मैं इसको फेंटूँगी दस से पंद्रह मिनट या पाँच से दस मिनट ही पीस फेंट सकते हैं। इसको ज़्यादा फेंटने से दही भल्ले अच्छे बनते हैं, फूले फूले। एक ही साइड में मुझे फेंटना है। अब मैं डालूँगी बेकिंग सोडा दो चुटकी डाल के मैं इसको और फेंटूँगी। अब मैं डालूँगी ब्रेड क्रम्ब। इसको मैं अच्छे से मिला लूँगी, मिक्स कर लूँगी दाल में। मिक्स हो गया। मैं इसको एक साइड पर रख देती हूँ। अब मैं पानी तैयार कर लेती हूँ। मैंने पानी लिया है एक लीटर। हींग और नमक डाल के मैं इसको हल्का गुनगुना करूँगी, ज़्यादा नहीं हो गया है। गैस पे कढ़ाई चढ़ाऊँगी। कढ़ाई मेरी गर्म हो जाए हाई फ्लेम पे। हाई फ्लेम पे मैं तेल को गर्म करूँगी। उसके बाद गैस की फ्लेम को लो कर दूँगी। चम्मच से मैं डालूँगी एक एक करके। आप चाहे तो हाथ से भी डाल सकते हैं। गैस की फ्लेम लो है। ये देखिए, बिल्कुल ऐसे ही तलना है मुझे। जो मैंने पानी तैयार किया था गुनगुना, उसमें मैं डाल दूँगी सारे दही फुल्की, दही बड़े, जिससे मेरे फूल जाए अच्छे से। दही बड़े मेरे फूल रहे हैं पानी में। अब मैं दही तैयार कर लेती हूँ। मैंने लिया है एक चम्मच चीनी। इसको मैं डाल के फेंट लूँगी। पाँच मिनट पाँच मिनट मुझे फेंटना है।
दही मेरे फिट गई है। अब मैं इसको पानी से निकाल लूँगी, गार लूँगी। पूरा पानी मुझे नहीं गारना है, थोड़ा बहुत तो रहेगा ही। हाथ से दबा दबा के हो गया है। उसके बाद मैं डालूँगी दही जो मैंने फेंटा था उसके ऊपर। अब मैं डालूँगी खट्टी चटनी, मैंने घर पे बनाया है, पुदीने की, हरी मिर्च, मीठी चटनी, खट्टी मीठी चटनी डालूँगी, गुड़ इमली की, गुड़ इमली पुदीने की। उसके बाद डालूँगी काली मिर्च पाउडर, भुना ज़ीरा पाउडर, थोड़ा चाट मसाला, थोड़ा काला नमक डालूँगी। उसके बाद मैं डालूँगी पुदीने की पत्ती। ये देखिए बहुत ही टेस्टी बना है मेरा दही बड़ा। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, कमेंट्स और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए।